विल्कम बैक पूर फेवरेट यूटूब चैनल फैंटेसी क्रिक बॉल कैसे है गाईज आप सब लोग आई हो आप सब लोग बहुत अच्छे होगे इंडिया वर्सेस कैनेडा टीटी वॉल्ल कप दो जाट चॉबिस का अगला मुकाबला मैश नंबर 33 जो की खेला जाने वाला नहीं हुआ जिसका इंपक्ट पूरे मैश पूरे आप देखो सूपर रेट में कितना पड़ा है कि यूएस से सीधे सीधे क्वालिफाई कर गई है सूपर रेट में पहुंच गई है और जिस वज़े से पाकिस्तान की बात कर ले या कैनेडा की बात कर ले यहां पर तार मैश जीतने के पास सूपर रेट में अपनी जगा बनाने के पास जरूर चाहेगी कि यह चौथा मैश भी पूरा क्लीन स्विप करके यहां से जाए तो गाई जिस तरह से यहां पर इंडियन टीम परफॉर्म करेगी इसके अलावा हमारी लिए यह इंपॉर्ट इस जान क्योंकि सामने कैनेडा में अगर बात करेंगे गेन बाजी उस लेवल की मैं नहीं देखती हूँ वहीं बात करेंगे अगर इंकी आगे की अगर हम परफॉर्मर्मर्ट देखे तो यहां रिषभ पन की बात करें सूरुकुमार यादो हार्दिक पान्या जडेजा अक्षर पत किसी नहीं बनाओगे तो क्या यह मैच आप जीच सकते हो यह सारी बातें वीडियो में डिसकस करेंगे और कैनेडा के साइट से आपको कौन से प्लेयर लेने हैं देखो सारे प्लेयर आप इंडियन टीम के उठाके तो मैच नहीं जीतने वाले हो पहले एक चीच क्लियर कर ल अच्छे प्लेयर इनकी टीम में भी देखने को मिलने वाले हैं अब इन सारे प्लेयर में से हमारी बेस्ट 11 कैसे बनेगी बेस्ट CBC कौन होने वाला है और IND वर्सें CAN के ग्रांड लिग टीम क्या होगी हेट टो इट हेट टो इट तो यार होई नहीं है आपर वेन्यू इस रिपोर्ट की डीटिल में हम बात करेंगे यहाँ पर कौन सा प्लेयर कैसा पॉफॉर्म करता है सारे फिलाडियों की रीच्ट परफॉर्मेंस क्या है बॉलिंग ऑर्ड रहने वाली और इस मैच का ग्रैंड लिग पी गेम चेंजिंग प्लेयर कौन होने वाला है जैसा कि हर रोज हम आपको बताते हैं लास्ट मैच आप लगा तार जाके हमारे टेलिग्राम पे चेक कर सकते हो हर मैच में लाइन अप से पहले मैं आपको गेम चेंजिंग प्लेयर बताती हूँ और जो प्लेयर ग्रैंड लीक का सी वी सी बन कर आ रहा है आप चेक कर सकते हो खुद भी अगर आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं आप टेलिग्राम पे जाओ चेक करो डिस्क्रिप्शन कॉमेंट बॉक दूरू जगा आपको टेलिग्राम मिलेगा अगर आपको लगेगा मेरी बात में सच्चा ही है तो आप टेलिग्राम पे जोईन हो जाना नहीं तो मैं जोईन होने के लिए बोल ही नहीं डियो अगर आपको लगेगा कि वहाँ पर आपको कुछ क्वालिटी कंटेंट मिल ला है तो आप जोईन हो जाना काईस ठीक है इसके अलावा यहाँ पर वीडियो में देखो गिववे स्पेशल वीडियो रहने वाली है आगे मैं एनाउस करने वाली हो लास्ट दो मैच के हमारे गिववे विनर कौंकों से बने है लेकिर उससे पहले मैं आपको उताती हूँ कि जो हमारी फाइनल टीम आती है वो टेलीग्राम पे आती है लाइनप के बाद जब पता तुलता है दोनों टीम की प्लेइंग 11 के है जैसे कि टॉट जीतने के बाद अगर इंडिया गेन बाजी करेगी लेकिन अगर इंडिया पहले बैटिंग करती तो फिर बड़ा स्कोर बनेगा अच्छा खासे स्कोर बनेगा और वहाँ पर इंडियन बैटर भी आपको बहुत पॉइंट लिलाएंगे गेन बाजी से भी पॉइंट मिलेगा आप देख सकते हो मैं नहीं कहारी आप मेरे सीम टीम के साथ खेलो लेकिन आप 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 आपको आप्शन देते हैं जो कुछ हम आपको बताते हैं उस समय नौलेज गीम के इसाब से जो करेंट सिचुएशन होती है पिछ के इसाब से वो चीज़ें बहुत फरक डाल रही है पूरे मैच में तो आप खुच आकी चेक भी कर सकते हो आखरी 10-12 मैच उठा के देखना ना एक मैच पे बात दी कर रही हूँ अगर आपको लग रहा है कि आप मेस अथ खेल के अच्छी खासे बिनिंग कर सकते हो तो गाइस टेलिग्राम से जूड़ जाना है नीचे ओप्शन दिख रहा होगा सब्सक्राइब बटन का यार इतना प्यार से इतना अच्छा वीडियो आपके लिए बना रही हूँ पहले तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को उसके जस्ट उपर ओप्शन दिखेगा मोर का जैसे आप मोर पे क्लिक करते हो ये पेज उपे रोजाएगा यहाँ पर दिखेगा टेलीग्राम टेलीग्राम पर क्लिक कर दिना है टेलीग्राम हो जाएगा ओपेन फैंटेसी क्रिक बॉल यहाँ से आपको कर लेना है जाओ तो आप सर्ज भी कर सकते हो लिगिंगाईस हमारी प्रियोरिटी होती है कि आप हमारे में चैनल से जुड़ो आजकर बहुत फेक चैनल भी चल लें तो उनसे आपको दूर रहना है ठीक है जो आपसे जूटे वादे करके आपसे पैसे मांगते गाई सबसे पहले मेरा सजेशन मेरी ओपिनियन आपके लिए एक दम लिस्टर ख्लीन एक दम यह चीज है कि आपको किसी भी फेक चीजों मे आपको नहीं जीता सकता आप मतलब बहुत बार मैंने देखा है कि बहुत दोग की मेसेज़ेस ऐसे आते हैं तो इसलिए मैंने आज वीडियो में यह बात बोली है कि आपको इन चीजों में नहीं फसना है और टेलिग्राम से हमारे साथ जुड़ जाना है जहां पर मैं आपक क्या है तो फटा फट जाके वहां से टेलिग्राम कॉमेंट बोक्स से पर जुड़ सकते हो गाइस क्योंकि आप प्यार सा कॉमेंट भी मेरे लिए कर देना और वीडियो को लाइक कर दो एक सेकेंड लगता है जल्दी से वीडियो को लाइक करो फ्लॉरिडा की बात करने वाल लोइस्ट स्कूर की बात करें तो निउजिलांड ने बनाया है एक्टी वन पे पूरी टीम पविलियन लोड़न थी टोटल पंदर मैश है जिसमें फोर्स वेटिंग करने वाई टीम ने ग्यार मैश और सेकेंड मैटिंग करने वाई टीम ने चार मैश जीते लेकिन आप ये बिल्कुल भी मस सोचना कि इस हिसाब से ये मैच चलेगा क्योंकि गाइस देखो अभी situation उस समय कुछ और थी अभी कुछ और है अभी बारिश ओर यहां पर तो जो भी टीम यहां टॉच जीतेगी वो पहले बॉलिंग ही चूज करेगी ताकि चाहेगी सामने ओरी टीम को कम रनों में समेट देना और उसको इसली चेस करना तो यह थोड़ा सा यहां पर चेंज आपको होते वे दिखेगा गाईस अगर स्कोरिंग पैटन देखेंगे तो देर सो से नीचे का लिए तो यह बात हुई है आखरी कुछ मैच देखेंगे जो लीसें लीडिया का मैच इसको इंडिया ने चेस करते वे दीता नौ विक्टे के दिए जिसमें से पांच विकेट पेसर को मिली और चार विकेट स्पिनर को लिए एक और मैच इंडिया वेस्ट इंडियर इसको इंडिया ने फर्स बैटिंग करते वे दीता पंद्र विक्टे की रही है जिसमें से नौ विकेट पेसर ने लिया और पांच विकेट स्पिनर ने लेकिन आप ओर और देखू ना तो इंडिया ने पहले गेंद बाजी ज पेसर के साथ इंडिया के आपके अकशर पते हैं जड़े जा भी इस माच में फैर्क डाल सकते हैं लागे बात करेंगे यहां पर की यह पड़ा मैच आप खेलना है रियल 11 के साथ जहां पर मैं खुद खेलती हूं देरो बिना खुद खेलेना मैं आपको कोई ची नहीं देन अगर आप low investor हो या high investor हो तो किसी लिए आपके लिए फाइदा ही फाइदा होने वाला है क्योंकि अगर आप comparison करोगी इस्पेशली small contest में अगर आप देखोगे small league में तो वहां पर आपको बहुत फाइदा मिलने वाला है same price money के contest के लिए हम अधर app पे जी हो पैसे दे रहे हैं आप यहां compare करके देखे ना 500-500-1000 रुपय का अंतर आपको एके contest में मिल जाएगा तो guys ये बाते अपना दिमाग यूज़ करो तो सही जगा खेलो जहां पर आपको फाइदा हो सकता और real 11 पे आप अपना फाइदा बना सकते हो guys सबसे lowest entry fee पूरे fantasy field में इनसे कम entry fee आपको कही नहीं लगने वाली है तो ये पहला फाइदा हो गया दूसरा की guys आपको multiple sports का option मिलने वाले है इतने game आप career 11 में इस वक मिलने वाले है ना fantasy के अलावा भी किया आप सोच नहीं सकते है दसों app डाउनलोड करने से अच्छा है कि single app डाउनलोड करो और जो मन वो खेलो extra time में आप यहां लूडो भी खेल सकते हो खुद contest create भी कर सकते हो और किसी को भी challenge दे सकते हो तो मुझे भी challenge दे सकते हो और मेरे साथ भी लूडो खेल सकते हो टीडेस आपको cashback आ जाता है पहली चीज आप उसको return file करना पड़ता है वहाँ पर उसकी भी detail में आपको telegram पे दे दूंगी जिसको नहीं पता है आप telegram पे मैसेज करना GST यहां पर free रहने वाले आप यहां ट्रीडिंग भी कर सकते हो जिसमें आपको अपनी GL, mini GL सब आ जाएगा आपको जिसमें खेलना है two member, ten member किसी में भी आप join कर लो हम आपको best team देने की कोशिश करेंगे और देख भी सकते हो आपको बहुत सारे ऐसे अच्छे-ची offer भी आज मिलने वाले तीन उपए में आपको यहां पर gadgets भी आप जी सकते हो मात्र तीन उपए में तो यह वाला contest अज सब लोग join कर लेना और उपर में देख आपको option दिख लोगा right side में opinion का जब आप opinion पर कई लोग कुस्ते नहीं मिलता है इसलिए मैं आपको बतारी हूँ कि right side में उपर option दिखता है opinion वहाँ पर आप जब प्लिक करते हो तो इस तरह का page open होगा जिसमें आपसे इस तरह की question पुछे जाएंगे इंडिया टुविंटी टुविंटी इंटरनाश्म मैच वर्सेस कैनेडा तो इस तरह की question में हमें अपनी opinion देनी होती है कि आपको क्या लगता है आप कोई देव शूरेटी नहीं है मैच से पहले कोई बता नहीं सकता है कि क्या होने वाले लेकिन आप अपने gain के knowledge से जो आपकी skill यूउस करके जो आपका experience है आप यह पर छोड़े जोड़े question की कोई answer देके आप पैसे बना सकते हो ठीक है तो अगर आपको लगता है इंडिया जीते की आपको yes करना है rate मिलेगा quantity अपने budget के according select करनी है और confirm कर देना है आपकी team जीच जाएगी तो पैसे आपको मिल जाने तो इसके लिए easy winning करनी है low competition के साथ अगर आपको खेलना है और डेली पैसे बनाने तो real 11 सबके phone में होना चाहिए और guys fantasy cricket ball family के जितने लोग है सबके phone में real 11 होना चाहिए तो फटा फट जाके description में link है सब लोग जाके download करो और हमारा refer code FCBU जरूर करना ताकि मुझे पता सल सके कि आप मेरे family में मेरे साथ खिलते हो ताकि in future आपकी कोई भी problem में solve करा दो तो यार आप सोचो मत download करना शुरू कर दो ठीक है बात करेंगे दोनों टीम की play 11 क्या रहेंगी लेकिन उससे पहले यहां पर मैं बताने वाली हो मेरे last दोनों वीडियो के giveaway winner की announcement तो last match की बात करेंगे गाई जो match ही नहीं हुआ था लेकिन यार अब giveaway तो देना यह match हुआ चले हुआ इस वाले match में बात करेंगे तो गाई यहां first like first comment किया था रिया यादो ने और best comment किया है इस match सिकंदर ने किया है तो यह आप दोनों देख लो और यह वाला match अगर हम देखेंगे यहां पर first like first comment शिवम का है और यहां best comment हश्मुक परमार और सबसे पहले सबसे सही मेरे दोनों question का answer यहां पर दिया है सुमित गौतम ने तो यह पांचो हमारे last 2 match के winner हैं दो वीडियो के आप देख लो guys यहां पर जिसका जिसका भी नाम यहां आया हुआ है मेरे telegram id fantasy girls 7 पे आप मुझे message कर देना अपने अपने comment भेजना ताकि आपको आपके prizes मिल सके तो सब लोग jobs और condition भी है कि आपको telegram पे जोईन होना पड़ इसी तरीके के आगे भी आपको मौके मिलते रहेंगे और सबको मौका मिलेगा सब लोग जीतेंगे तो बात करेंगे दोनों टीम की प्लेइंग 11 सबसे पहले हमारी men in blue इंडियन टीम के तरफ से open आएंगे रोही शर्मा the hitman उनका साथ देते वह दिखेंगे विराट कोली दर पटेल, रविंद्र जडेजा, जस्प्रीद भूबरा, शदीब जिंग और मौंमा सिराथ तो कुछ इस प्रकार होगी हमारी इंडियन टीम की प्लेइंग इलावत आप इनमें से आपको किस तरह से अपने प्लेयर चूस करने क्योंकि सामने वाले टीम में थोड़ा सा कम जो सकते हो, मैं यहाँ अक्षर को प्रिफर कर रही हूँ, तो यह कुछ ऑप्शन है, अगर इंडिया पहले बेटिंग आएगी, तो वहाँ पर आप अक्षर को ड्रॉप करके सूरिया को अपने टीम पे रख लेना, यही इतना ही करना, आपको ज्यादा दिमाग लाना नहीं है, मैच निकल जाएगा, ठीक है, कितम एजिली यह मैच, आपको जैकपॉट मैच होने वाला है, जैकपॉट होने वाला है, आगे स्टाफ्स बताने वाली हूँ, आपको मज़ा आजाएगा, ग्रैंड लिग मैच आया है, वन साइड़ें मैच को हमेशे तो भी टीम बहुत स्ट इस तरह से भी चीजे होती है, तो बात कर लेते हैं, यहाँ कैनड़ा की प्लेंग इलावन, कैनड़ा की तरफ से ओपर आएगे, नवनी, धलिवाल, उनका साथ दिते वे दिखेंगे, आरों जॉंसन, वन्डाउन बैटिंग आएगे, परगत सिंग, बैक टूबैक प्लेयर हैं, इसलिए मैं जो लग रहा है, इनके साथ जाना अच्छा उप्शन है, अगर यह टीम पहले बैटिंग करती है, तो एन किरतन, एस मोवया भी अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन अग मैं जहां तक मुझे लगता है, कि आपको यहाँ पर जे गॉर्डन, हेलीजर, यह दो प्लेयर होंगे, जिनके आप अपने टीम में रख के आ सकते हो, बाकी किसी भी चारों में से ही आपको लेने हैं, यह दोनों भी मोवया को लेगे, मैं बहुत श्यों नहीं हूँ, लेकिन किरतन अच्छे प्लेयर है, हेलीजर और गॉर्डन, यह दो फिक्स प्लेयर मेरे ह तो आप देख सकते हो, इस बाकी में किसी के साथ नहीं जाने वाली हूँ, यहाँ पर भी, तो बिल्कुल भी मैंने आपको कोई भी यहां आपको रिस्क किया, फिर कन्फ्यूजन क्रियेट नहीं किया है, मैंने सब की तारीफ नहीं करी है, आपसे कि हर किसी प्लेयर को अच् कि लाड़ों की लास पांच मकाबले के स्टैट्स क्या रहे हैं, तो जिसके बेसिस पे हमारे लिए टीम बनाना असान हो जाएगा, स्क्रीन शॉट लेते जाना है, रोई शर्मा के आप करिंट स्टैट्स देखोगे, लास दो मैसे फ्लॉप रोई शर्मा इस मैच में हीट कर सकते हैं, रोई शर्मा को इस मैच में जरूर लेना, अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है, तो वीसी बना के आप सकते हो, यहाँ पर कैनेडा के एगिस मैच नहीं खेला है, जादर बात करें, वेन्यू पर पांच मैच खेला है, एक सो चानबे रन बना है, एवरेज आने वाल आई है, और अच्छा जा भी रहा है, हलाकि एक प्लियर पे हम ऐसी चीज़े नहीं बोल सकते हैं, और यह बड़े खिलाड़ी हैं, अभी दो-तीन मैच फ्लॉप जरूर हुए, लेकिन आगे जब कुछ कुछ कुरूशिल मैचन स्टार्ट होंगे, हमारे सूपर 8 के तो वहाँ पर विराट कोली से परफॉमेस जरूर आएगी, मैं बहुत कॉन्फिलेंट हूँ उनको लेगे, कैनिडा के एगेंस मैच नहीं खिला है, वेन्यू पे तीन मैच खिला है, तीरसर टर्ण मने हैं, आगे बात करेंगे सूरिकुमार यादो की, लास पांच में से दो बड़ी पारियां, आकरी मैच में परचासा मारा था, कैनिडा के एगेंस मैच नहीं खिला है, वेन्यू पे दे को दो मैच खिला है, पचासी रन मना है, चालिस से उपर का एवरेज है, रिशब पन, जिनकी फॉर्म बहुत अच्छी है, आप दो को पांच के पांचों मैचो में स्वर किया, किसी भी मैच में कम्प्लीटली फ्लॉप नहीं रहा है, साथी साथ कैचें, स्टंपिंग से भी पॉइंट दे रहे है, रन आउट वगेरा से, तो इसी वी सी के एक काफी सेफ ऑप्शन, रिशब पन भी हो जाते हैं, आप बेटिंग भी उपर आ रही है, तो बेटिंग का मौका मिला था, 30 प्लस रन मारे थे, कैनेडा के एगेंस मैच खिला नहीं, बेन्यू पर मैच खिला नहीं, इस मैच में शायद बेटिंग का मौका ना मिले इस खिलाडी को, हार्दिक पार्डिया जो आपको गेंद बाजी से कन्फर्म पॉइंट दे के वर्ड कप से पहले की हार्दिक की सेलेक्शन बेंद बाजी के बेसिस पर ना कि बल्ले बाजी के, क्योंकि बल्ले बाज तो ऐसे इंडिया के पास महार्थी पड़े हैं, तो आप देख भी सकते हो आखरी चारों मैच में हर मैच पे विकेट मिलिए, एक विकेट, दो जडेजा कार नहीं रहा है, मतलब अभी तक तो थेखा जास मैच में जैसे के जडेजा ने गेन बाजी नहीं की तो क्या फिर आप उबीद करोगे बैटिंग नीचे ही आती है और इसी वेदे से हमने अपने टिक में नहीं ले आता है सब लोग लेक आयते इंडिया के तरब से सारे प्ले एधर के आयते नेन हमारे टिक में अक्षर पतेल को जगर मिईती जड़े varios जगर नहीं में आगे अर्शिदीब की बात करेंगे consistent खिलाड़ी है last match चार विकेट मिली थी इस match में हो सकता है इतनी विकेट तो नहीं मिलेगी लेकिने काका विकेट देखो मिली जाएगी ऐसे player है ना कि यहां पर आप देखो दो विकेट दो विकेट दो विकेट एक विकेट last match चार नहीं मिली थी तीन विकेट उससे पहले मिली last match विकेट नहीं मिली क्या यह कहानी अर्शिदीब के साथ दो राने वाली है या नहीं हो गया क्योंकि सामने और टीम विकेट को कमजोर ही है बाकी बुमरा हर match विकेट ले रहे थे उससे पहले दोनों match में लगा तार player of the match भी Canada के against match खिला नहीं है लेकिन वेनियू पर फ्लॉरिडा में दो match खिला है चार विकेट निकाली है आगे मौमत सिराज की बात करेंगे लास्ट दो मैच से विकेट नहीं मिली है इस match में आप सिराज को अगर risk taker हो CVC लेके ओ ग्राड लिग में सिराज अगर इंडिया पहले balling सिराज इस match में आपको grand league जिता सकता है Canada के against इन्हों ने match नहीं खेला है नहीं फ्लॉरिडा की मैदान में match खेला है आप extra player के screenshot ले सकते हो bench player के अगर बात करें balling order की तो power player में ball डालेंगे मौम्मद सिराज, अर्शदीब सिंग, जस्प्रीद घुम्रा, हार्दिक पांडिया जडेजा और अर्शदीब सिराज, जस्प्रीद घुम्रा, हार्दिक पांडिया, जडेध में ball डालेंगे मौम्मद सिराज, अर्शदीब सिंग, जस्प्रीद घुम्रा, हार्दिक पांडिया, जाई दिको ये चारो player एक तु क्यों important है क्योंकि अपने पूरे चार over कराएं तो ये surety होती है, जडेजा और अक्षर में over बटेंगे, अक्षर के high chances होते हैं, ज्यादा over डालने के इस समय जो इस तरह की venue है, आभी तक तो मुझे लग रहा है अक्षर जडेजा से safe हो सकते है, जडेजा grand league पीक हो सकते है, small league में जडेजा को जगा नहीं वेलेगी, ठीक ह बागी गाईज देखो, यह बात हूँ, यह मारी इंडियन डिप क्या बात करेंगे, यहाँ पर कैनेडा के players की सबसे पहरे नवनीद हलिवाल की बात करेंगे, लास्ट दो मैसे flop, उससे पहले अच्छा खेल लेते हैं, इंडिया के अगेंस नहीं जहल पाएंगे, इंडिया क इंडिया के अगेंस मैश खिलाने है, वेन्यू पर मैश नहीं जहूंगी, आप चाओ तो रिस ले सकते हो, मैं ऐसा कोई भी रिस नहीं लेने वाली हो, यार जो की वर्क ही ना करें, एंडिया के अच्छा आप्शन हो सकते हैं, आखरी पांच में से आप देख भी सकते हो, त इंडिया के अगेंस मैश खिलाने है, वेन्यू पर मैश नहीं जाने वाली हो, आप स्टाइस देख सकते हो, आखरी पांच में सिर्फ एक मैश में अच्छी पारी आई है, देकि डी हैलीजर, जो मेरे फिक्स प्लेयर हो सकते हैं, चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट, द यहां पर अच्छा खेल सकते हैं, मुझे लग रहा है, आप रिसेंट स्टाइट देखो तो इंको विकेट मिल रही है, हला कि स्पिनर को मदद कम है, फिर भी आप इंको ट्राइ कर सकते हो, जुनाय सिद्धिक की, दो विकेट, दो विकेट, जिरो विकेट, एक विकेट, जि अब यह दो तीन नाम इनफ है, कलीम सना कि अब स्टाइट देखो लाग दो मैच विकेट नहीं मिले, विकेट मिल भी जाएगी तो एक विकेट से आदा कुछ मिलेगी नहीं इनको, जे गॉडर, जो भर के विकेट निकालना है, दो विकेट, तीन विकेट, जिरो विकेट, ले सकते हो guys अगर balling order की Canada की बात करें तो power play में ball डालेंगे D-Helizer, Junai Sidqi, J-Gordon and Kalim Sanah, middle order ball डालेंगे Junai Sidqi, D-Helizer, J-Gordon and Saad Bin Zafar, death में ball डालेंगे D-Helizer, Junai Sidqi, J-Gordon and Kalim Sanah, लीको J-Gordon और Halizer ये पिल्को safe option है आपके small league के लिए, GL के लिए आप Kalim Sanah को ट्राइ कड़ सकते हो, 4 ओगर पूरह करते है और नीचे भी बेड़ डालेंगे आपके डेथ में भी, साथ मीन जफर को भी na Gipkin में ठ्राइया रजाए किया है, ठीक है बागी यह कुछॉपशन आपकी साथ हो सकते हैं, इसको आप चाहो तो आप जा इंडियन टीम इस मैच को वन साइड़ेट विनिंग करने वाल ये रीसेंट फांदे को पाँच के पाँच मैच जीता है, वहीं कैनेडा ने आखरी पाँच में से दो मैच जीता है, तो बहुत बड़ा अंतर भी है या टीम में भी मतलब कोई कॉमपारेजन नहीं कर सकते, सबसे बेस्ट ऑप्शन हैने वाले, कैप्टैंसी के लिए आप बुमरा के साथ जा सकते हो, वीसी के लिए अर्शदीब, मुझे लग रहा है इस मैच में आप वीसी अर्शदीब नहीं, आप वीसी सिराज जाओ, रिस्टेकर हो, सिराज को वीसी बनाओ, या फिर रोईत को बनाओ, कोली को बनाओ, सेफ जाओ, सेफ खेलना है तो रिशब पन्थ, यही कुछ ऑप्शन आपके पास होने वाले है, टीम का स्क्रीन शॉट ले लो, सिर्फ वीसी चेंज कर देने हैं, क्योंकि वीसी में अर्शदीब को लेके बोख़त प्रिटी में शॉट नहीं, तो आ बोई शर्मा, रिशब पन्थ, हरीजर और जे गॉर्डन, यह हमारे जील के कुछ सीवीसी रहेंगे, और अगर आपको सेफ खेलना है तो गुमरा, अर्शदीब, कोली, हार दी, यहां अर्शदीब से बैटर, एक नाम मेरी तरब से, सिराज, फ्री में ले लो, इस मैच में, गेम चिंजिंग प्लियर यह खिलाड़ी हो सकता है, और यह सारे प्लियर को लेकि अपनी टीम क्रियेट कर लो, और ग्रैंड लिंग में सीवीसी, सिराज के साथ चले जाना है, बागी एक दो प्लियर रिस्की पिक कर लेना, अगर स्मॉल लीग खेले हो, तो बिलकुल सेफ कोई रिस्क वहां मत लेना, क्योंकि वहां रिस्क बार ही पड़ जाएगा, ठीक है, मैं नहीं चाहती, जील में रिस्क लिया ना सकता है, हम तो यह स्मॉल लीग में रिस्क ले लेते हैं, आप ग्रैंड लीग में रिस्क नहीं लोगे, तो ऐसे कैसे काम चलेगा, बागी गा करें, आज का मारा गिववे कोश्चन यह रहने वाला है, कि यहां पर इस मैच में प्लेयर ऑफ दे मैच कौन बने वाला है, आपके फैंटसी में सबसे ज़्यादा पॉइंट कौन दिलाने वाला है, सबसे पहला कॉश्चन और सेकिंड कॉश्चन आपको बहुत इजी उससे C A N India vs Canada, हैस्टक लागा के आंसर कर देना गाई, और टेलिग्राम पे जुडने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन, कॉमेंट बॉक्स तो रुचे के टेलिग्राम मिल जाएगा, जल्दी से जागे सबसे पहले तो टेलिग्राम पे जुड जाना है, गाई देको इंडिया के म मैंने बहुत दिल से आप तक अपती बात पहुचा आई है, मैं बहुत दिल से चाहतु है, आप सब बहुत अच्छी विनिंग करो, जो ग्रैंड लिग्राम जरूर हिट करेंगे, और स्मॉल लिग इस मैच में अपनी होने वाली, जैकपॉर्ट मैच है, बड़ा है मैच, तो वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक, कॉमेंट, शेयर में यहाँ पर एकदम बर्मार कर देना, भरसाहत कर देना, धेर सारे लाइक, कॉमेंट, शेयर कर देना, भाकि आप इंस्टा पे भी जोइन कर सकते हो, और आज इंडिया के मैच है, तो मेरी तरफ से आप सब को, all the best.